सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग काफी ज़्यादा बढ़िया ही होंगे। आज हम लोग बात करने वाले हैं St. Xavier's Mumbai के बीएमएस के बारे में और आज हम बहुत डिटेल में बात करने वाले हैं। तो जितने भी St. Xavier's BMS के एस्पायरिंग स्टूडेंट हैं उनके लिए आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा सही होने वाली है। इसके अंदर हम बात करने वाले हैं भाई St. Xavier's BMS से जब आप, जब आप एंट्रेंस टेस्ट देते हैं तो उसका एग्जाम पैटर्न क्या होता है, इसके अलावा बीएमएस का फीस स्ट्रक्चर क्या होता है, इसके अलावा टोटल नंबर ऑफ seats कितनी होती है और क्रिश्चियंस की कितनी seats हैं, आपको कितनी seats मिलेगी नॉन क्रिश्चियंस को, तो हर चीज़ के बारे में आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और आप सुन लीजिए कि अगर आप preparation भी करना चाहते हो बीबीए, बीएमएस या फिर आईपीमेट की, मान लीजिए आप जेवियर्स से बीएमएस करना चाहते हो, आप क्राइस्ट से बीबीए करना चाहते हो, सिम्बायोसिस से करना चाहते हो, नरसी मोनजी से करना चाहते हो, इपमेट जिपमेट देना चाहते हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी का सीयूईटी आप देना चाहते हैं, तो हम लोग कंप्लीट preparation आपकी करवाते हैं। हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आपको सिर्फ एक हेलो सेंड करना है। हम लोग वहां पर आपको demo डिवीजन कोर्स की डिटेल सेंड कर देंगे और आप हमारे लास्ट ईयर के रिजल्ट्स भी देख सकते हैं कि हमारे स्टूडेंट्स कहां कहां पर सेलेक्ट हुए थे। तो बाकी जो कोर्स की डिटेल्स है वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, राइट। सबसे पहले हम बात करते हैं कि eligibility क्या है अगर आप St. Xavier's BMS में admission लेना चाहते हैं। तो देखिए बहुत ही बेसिक eligibility है कि भाई ट्वेल्थ क्लास के अंदर आपके 60% मार्क्स होने चाहिए। जो 60% है वो है, हाँ, मान लीजिए अगर आप क्रिश्चियन माइनॉरिटी तो 60% चाहिए होंगे आपको, अगर आप जनरल है तो 65% आपको चाहिए होंगे, अगर आप एस सी एस टी है तो आपको 55% मार्क्स एटलीस्ट चाहिए होंगे। ये उनकी बेसिक एक eligibility है अगर आप वहां पर अप्लाई करना चाहते हैं तो, राइट। इसके अलावा हम बात करते हैं कि भाई कितनी वेटेज रहती है। तो देखिए अगर आप बीएमएस में admission ले तो वहां पर एंट्रेंस टेस्ट की जो आपकी वेटेज रहेगी वो होगी 60% की, और जो आपकी ट्वेल्थ क्लास की वेटेज रहेगी वो होगी 40% की। तो 60 और 40 दोनों को मिला करके और इस तरह से आपका जो फाइनल admission है वो होता है St. Xavier's BMS के अंदर, राइट। इसके अलावा हम बात करते हैं कि भाई अगर आप वहां पर admission है तो फिर क्या एग्जाम पैटर्न होता है। तो एग्जाम पैटर्न जो बिल्कुल बेसिक होता है, जो सभी के अंदर होता है, जो आपका बेसिक एप्टीट्यूड आता है, जिसके अंदर आपकी जीके है, वर्बल है, लॉजिकल रीजनिंग है, डेटा इंटरप्रिटेशन है, क्वांट्स जो आपका बेसिक बेसिक क्वांट्स होता है, इसके अंदर अर्थमेटिक है, अलजेब्रा है, तो इस तरह का क्वांट जो होता है वो बेसिक आता है आपका। तो इस तरह से आपकी जो ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट है वो मिला करके हंड्रेड परसेंट बन जाता है। ट्वेंटी परसेंट जीके हो गया, ट्वेंटी परसेंट वर्बल हो गया, ट्वेंटी परसेंट लॉजिकल रीजनिंग है, ट्वेंटी परसेंट आपका डेटा इंटरप्रिटेशन है और ट्वेंटी परसेंट आपका क्वांट्स है। तो मिला करके आपका जो हंड्रेड परसेंट का टेस्ट है वो आपका बन जाता है, राइट। इसके साथ साथ देखिए अगर हम बात करूं कि टोटल नंबर ऑफ seats कितनी होती है बीएमएस जेवियर्स के अंदर, तो टोटल नंबर ऑफ सीट जो है पहले उनकी 60 seats हुआ करती थी, सिर्फ और सिर्फ 60, तो आप समझ सकते हैं कितनी कम seats हैं, सिर्फ 60 seats, लेकिन अब वो बढ़ा करके 120 कर दी गई है। लेकिन अगेन इसके अंदर भी ऐसा होता है कि 50% जो सीट रिजर्व होती है वो क्रिश्चियन माइनॉरिटी स्टूडेंट्स के लिए ही होती है। तो अगर आप एक नॉन क्रिश्चियन है तो आपके लिए फिर काफी कम जो seats हैं वो यहाँ पर बच जाती है। पहले जो बचती थी वो लगभग लगभग बाकी जो एक दो हम बोलते हैं रिजर्वेशन को हटा करके वो आपके पास 24 समथिंग seats बचती थी, लेकिन अब शायद लगभग लगभग 55 समथिंग आपके पास seats हो जाएंगी नॉन क्रिश्चियन अगर आप है तो। तो इस तरह जो seats का एलोकेशन है वो यहाँ पर किया गया है। एग्जैक्ट नहीं बोल रहा मैं, समहाउ इतनी ही seats आपके पास बचेंगी, राइट। तो इस तरह से जो seats का एलोकेशन है वो यहाँ पे किया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करूं बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछते हैं कि हमारे पास फिर डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से होने चाहिए जब हम admission लेने के लिए वहाँ पर जाते हैं। तो देखिए, आपके पास ट्वेल्थ क्लास की आपकी मार्कशीट होनी चाहिए। अगर आप क्रिश्चियन है तो आपके पास बैप्टिस्ट सर्टिफिकेट जो है वो होना चाहिए। अगर आपके पास कोई दूसरा रिजर्वेशन है एस सी का रिजर्वेशन है तो उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। तो इस तरह के जो सर्टिफिकेट्स हैं वो बेसिकली आपको चाहिए होंगे। इसके अलावा देखिए, माइग्रेशन सर्टिफिकेट है, पासिंग सर्टिफिकेट है, जो स्कूल है आपको प्रोवाइड करता है, वो सब भी सर्टिफिकेट्स आपको यहाँ पर चाहिए होते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं फीस स्ट्रक्चर के बारे में। फीस स्ट्रक्चर क्या है? तो देखिए, सेंट जेवियर्स बीएमएस के अंदर क्या है बेसिकली कि आपको बहुत ही बढ़िया रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलता है। इसका क्या मतलब है? रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का मतलब है आप कितने पैसे पे कर रहे हो, यानी कि आप कितनी इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, कितना आपको रिटर्न दे रहा है, यानी कि कितनी आपकी प्लेसमेंट वहां पर लग पा मतलब लगने के चांसेस हो जाते हैं। तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की अगर मैं बात करूं तो सेंट जेवियर्स मुझे लगता है कि यार यूजी मैनेजमेंट के अंदर शायद सबसे बढ़िया रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट देता है, क्योंकि यहाँ की फीस काफी कम है। अगर मैं फीस की बात करूं तो फर्स्ट ईयर की जो फीस है वो है thirty seven thousand two hundred and fifty nine. तो आप समझ सकते हैं यार थर्टी सेवन थाउजेंड बहुत ज़्यादा फीस नहीं है एक साल की, राइट। अगर मैं सेकंड ईयर की बात करूं, सेकंड ईयर की जो आपकी फीस होने वाली है वो होने वाली है twenty seven thousand two hundred and twenty five. तो अगेन ये काफ़ी कम हो गई है, लगभग दस हज़ार रुपये कम हो गई है। एंड थर्ड ईयर के अंदर जो फीस है वो हो जाती है twenty nine thousand one hundred and forty four rupees. तो इस तरह से ये आपकी फीस स्ट्रक्चर है। आप बोल सकते हैं ट्वेंटी सेवन थाउजेंड से लेकर के थर्टी सेवन थाउजेंड के बीच रहता है पूरे तीन साल का फीस स्ट्रक्चर, मतलब पर ईयर का फीस स्ट्रक्चर। तो ये बहुत ज़्यादा नहीं है। आप अगर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की बात करोगे जैसे कि नरसी मोनजी है, सिम्बायोसिस, तो तीन लाख रुपए फीस है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा हो सकती है एक साल की। अगर आप किसी और की बात करोगे क्राइस्ट की, तो समहाउ one point four lakh something है, तो वहां पर भी आप समझ सकते हैं कि इससे काफ़ी ज़्यादा फीस है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी कम फीस है। लेकिन हाँ, ये St Xavier's Mumbai है, तो मुंबई में रहने का जो आपका एक्सपेंसेस होने वाले हैं, मुंबई में रहने का आपका जो खर्च होने वाला है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हो जाता है, तो उसका भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ admission प्रोसीजर के स्टेप्स क्या है, तो देखिए अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। admission प्रोसीजर के स्टेप्स क्या है? सबसे पहला स्टेप अपने सेंट जेवियर्स का फॉर्म फिल कर दिया, और ये न्यूज़ कहां पर आएगी कि फॉर्म्स निकल चुके हैं, तो इसी चैनल पर आएगी, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। फर्स्ट स्टेप आपने फॉर्म फिल कर दिया। सेकंड स्टेप उनका एडमिट कार्ड आया और आपने एंट्रेंस टेस्ट जो उसका था बीएमएस के लिए जीके वर्बल एलआरडीआई पॉइंट जिसके अंदर आता है, तो आपने वो एंट्रेंस टेस्ट जो है वो आपने दे दिया सेंट जेवियर्स के लिए। एंट्रेंस टेस्ट देने के बाद बेसिकली उनका फिर एक रिजल्ट आ जाता है और आपको पता चलता है कि आपके रिजल्ट के बेसिस पर आपका कहां पर admission हो रहा है, तो उनकी शॉर्ट लिस्ट आ जाएगी, फाइनल लिस्ट आ जाएगी, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका admission हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो ये उनका बेसिक सा इनका जो admission प्रोसीजर है वो है जो लगभग सभी का होता है। तो इस तरह से सेंट जेवियर्स बीएमएस में आप admission ले सकते हैं। कितनी seats है, कितना फीस स्ट्रक्चर है, क्या एग्जाम पैटर्न है, I hope आपको सब कुछ पता चल चुका होगा। तो अगर आप preparation करना चाहते हैं तो आप preparation भी कर सकते हो। हमारे जो लास्ट के स्टूडेंट्स थे वो भी आप देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं, बहुत ही टॉप इंस्टीट्यूशंस के अंदर हमारे स्टूडेंट सेलेक्ट हुए थे, वो लिस्ट भी आपको मिल जाएगी। हमारी वेबसाइट भी टेल एजुकेशन डॉट इन, वो भी आप विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा WhatsApp पर आप एक हेलो सेंड कर दीजिए, वहां पर हम लोग आपको demo डिजाइन कोर्स की डिटेल सेंड कर देंगे। और हम लोग जो आपको कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं उसके अंदर वीडियो लेक्चर्स आपको मिलते हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट होते हैं, मॉक टेस्ट होते हैं, डाउट सोल्विंग पोर्टल आपको मिल जाता है, इसके अलावा ई बुक्स आपको मिल जाती है। तो एक जो परफेक्ट preparation है वो हम लोग आपकी करवाते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ है कि हम लोग मेंटरशिप भी प्रोवाइड करते हैं कि अगर आपको कभी भी मान लीजिए अकेडमिक डाउट तो आपके सारे के सारे सोल्व होंगे ही, अगर नॉन अकेडमिक डाउट है, आप कभी डिमोटिवेटेड फील कर रहे हो, आपका कोई और इशू आ रहा है, तो उसके लिए भी हमारी जो टीम है वो हमेशा तैयार रहती है। आप कभी भी WhatsApp पे टेक्स्ट कर सकते हो, WhatsApp कॉल कर सकते हो, आप कुछ भी कर सकते हो। सो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। WhatsApp नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन के अंदर है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।